कर्नाटक के चुनाव परिणाम से स्पष्ट संकेत दे दिया है कि नफरत की दुकान बंद हो चुकी है, मोहब्बत का दुकान खुल चुका है। जो शिक्षकों को राज्य कर्मचारी का दर्जा मिलना चाहिए वो भी देने जा रहे हैं। इसलिए स्पष्ट संकेत है कि हम सबके हित में सोचते हैं और सबके भविष्य के बारे में सोचते हैं और उस दिशा में हमारी सरकार जो सुनवाई और कार्रवाई के प्रति संकल्पित है उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24, मैं हूं आपके साथ रिया सुमन। देखिए, इस वक्त आरजेडी कार्यालय में हमारे साथ आरजेडी प्रवक्ता Ezaj Ahmed जी हैं। सबसे पहले सर, हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
बहुत धन्यवाद।
विपक्षी एकजुटता मुहिम को लेकर नीतीश कुमार जी बैठक करने वाले हैं, तो वही विपक्षी पार्टी कह रही है कि वो लोगों को सुलझाने और उलझाने में लगे हुए हैं, उनका कोई मतलब निकलता नहीं है, तो वो आम जनता को भड़काने का काम करते हैं। आप इसे कैसे देखते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जनता के बीच में है नहीं। भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक वजूद समाप्त हो गया है और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी को बिहार ने रास्ता दिखाया है सत्ता से बाहर करके, वो देश ने भी स्वीकार किया है और देश के स्तर पर सभी विपक्षी दल जो इकट्ठा हुए हैं, स्पष्ट रूप से संदेश है कि अगर विपक्ष हो, एक हो जाए तो भारतीय जनता पार्टी को परास्त किया जा सकता है और उस दिशा में देश के सभी पार्टी चल चुके हैं और इसी कारण भाजपा खेमे में बेचैनी है, बौखलाहट है और इसी बेचैनी और बौखलाहट का परिणाम है विजय सिन्हा जी का इस तरह का वक्तव्य।
नेता प्रतिपक्ष ये भी अनाउंसमेंट कर दिए कि आने वाले समय में 11 और 12 तारीख को जेपी गोलंबर से लेकर जयप्रकाश नारायण अध्ययन तक, वहां तक जाकर ये लोग विरोध प्रदर्शन करेंगे। और उनका ये भी कहना है कि जिस तरह से आरजेडी का जो नेतागण है, आरजेडी के जो सरकार है, वो लोग भ्रष्टाचारी सरकार है, वो तो दावेदारी के साथ यही कह रहे हैं।
देखिए, उनके पास तो जनता है नहीं और जनता के बीच में उनकी कोई स्वीकार्यता है नहीं और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी जनता से अलग हो चुकी है, जनता की सोच से अलग हो चुकी है, जनता के मुद्दे से अलग हो चुकी है, अब उनको इस बात का बेचैनी है कि जो विपक्षी दल की एकता के लिए पटना में बैठक होने जा रही है, ये बिहार से जो संदेश निकलेगा राष्ट्रीय स्तर पर इसको मजबूती देगा और राष्ट्रीय स्तर पर विपक्षी दलों की मजबूती का जो स्पष्ट संकेत मिल रहा है, कहीं ना कहीं भाजपा खेमे में बौखलाहट और बेचैनी है। ये आंदोलन करे जनता के मुद्दे पर, यह आंदोलन करे जनहित के मुद्दे पर, यह आंदोलन करे नौजवानों के रोज़गार के सवाल पर, चूँकि इनका ये सोच तो है नहीं। इनका सोच है लोकतंत्र और लोकतांत्रिक प्रक्रिया को कमज़ोर करना, लोकतंत्र को अपने हिसाब से चलाना और नफ़रत की और नफ़रत की भाषा बोल करके कहीं ना कहीं समाज में भी दुराव पैदा करना, समाज के अंदर कहीं ना कहीं अपनी राजनीतिक रोटी सेकने के लिए रास्ता तलाशना। लेकिन ये चाहे जितना भी अब दुराव और नफ़रत की भाषा बोल लें, देश की जनता, बिहार की जनता अब इनको स्वीकार करने वाली नहीं है। चूँकि देश की जनता ने कर्नाटक के चुनाव परिणाम से स्पष्ट संकेत दे दिया है कि नफ़रत की दुकान बंद हो चुकी है, मोहब्बत का दुकान खुल चुका है।
अब बिहार से जो संदेश निकला है वो स्पष्ट रूप से कि अगर विपक्षी दल एक हो जाए तो देश की राजनीति में परिवर्तन हो जाएगा और इस परिवर्तन को देश की जनता की आकांक्षा और देश की जनता की सोच के अनुसार आगे बढ़ाने का काम किया जा रहा है, यह स्पष्ट रूप से दिख भी रहा है।
विजय कुमार सिन्हा जी तो ये भी कह रहे हैं कि ये पटना शहर में दो दो संग्रहालय है और संग्रहालय के अंदर सुरंग बनाने का काम चल रहा है, नीतीश कुमार जी ऐसा बोल रहे हैं।
संग्रहालय में सुरंग इसलिए बनाया जा रहा है ना कि चूँकि भाजपा इतिहास और इतिहास के कार्यों को दबाना चाहती है और इतिहास और इतिहास के कार्यों को पुस्तकों से अलग करना चाहती है, तो जब पुस्तकों में इतिहास के वस्तु नहीं रहेंगे, इतिहास की सोच नहीं रहेगी, तो हम अपने विरासत और विरासत को बचाने के लिए कहीं ना कहीं तो अपना स्थिति हम को मजबूत करेंगे। तो सुरंग इसी के लिए बनाया जा रहा है कि भाजपा उस सुरंग के अंदर नहीं पहुंच पाए। भाजपा जिस तरह की राजनीति करती है इतिहास को मिटाने की, वो इतिहास और नाम मिटाने वाली राजनीति से बचे, इसलिए हम सुरंग के माध्यम से उनको संदेश दे रहे हैं कि हम इतनी अंदर तक इतिहास को रखने का काम करेंगे, तुम चाह कर भी उस इतिहास को मिटा नहीं सकते हो।
वो ये भी कह रहे हैं कि संसद भवन बनाने में जो करोड़ों का लागत लगा है, क्या एक स्कूल खड़ा करने के लिए उन्होंने एक लाख दो लाख का लागत लगाया है? कभी एक टीचर का व्यवस्था कर पा रहे हैं बिहार सरकार?
देखिए, यही तो हम लोग भी पूछना चाहते हैं कि आपने जो फिजूल खर्ची किया, बीस हज़ार करोड़ रुपया आपने नए संसद भवन विस्टा के निर्माण में किया है, उसके लिए आपको पहले से संसद भवन मौजूद था, आप अलग से एक और एनेक्सी बना करके काम चला सकते थे, लेकिन चूँकि आपको अपना नाम, अपना चेहरा और अपना नेम प्लेट लगाना था, इसलिए आपने सेंट्रल विस्टा का निर्माण किया है। और आपने तो इतिहास और इतिहास में उस तरह का कार्य किया है जो हमेशा याद किया जाएगा। आपने भारत की लोकतंत्र और लोकशाही को कहीं ना कहीं राजतंत्र और राजशाही में बदलने के लिए जिस तरह से सेंगोल को लाने का काम किया है और अशोक स्तंभ को अलग करके देश के इतिहास और देश के सोच को स्पष्ट रूप से बताने का काम किया है कि भारतीय जनता पार्टी के हिसाब से जो संविधान और संवैधानिक प्रक्रिया चलेगी उसी को हम चलाना चाहते हैं। तो उनको समझ में आ जाना चाहिए कि ये भारत है और भारत हमेशा लोकतांत्रिक व्यवस्था को और लोकतांत्रिक करण को मजबूती देने पर विश्वास करते रहा। इसलिए अगर इस तरह का कोई प्रयास चलेगा तो गणतंत्र की भूमि बिहार से ऐसे प्रयासों का विरोध हमेशा किया जाता रहा है, आगे भी किया जाता रहेगा।
नियमावली आने वाली थी जिसको लेकर स्टूडेंट धरना प्रदर्शन कर रहे थे, लाठीचार्ज भी उन लोगों पे किया गया था। उनका कहना है कि कोर्ट में एफआईआर भी किया गया, लेकिन अभी तक उसकी किसी भी तरह का सुनवाई नहीं किया गया। क्या नियमावली आएगी या तो फिर उसे रद्द कर दिया जाएगा? स्टूडेंट इंतजार कर रहा है।
देखिए, कल कल विज्ञापन निकल गया है और सबको बता दिया गया, स्पष्ट उसमें बातें आ गई हैं। हम समझते हैं कि बिहार के शिक्षा और बिहार के शिक्षकों के हित में जो हम गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और शिक्षकों को लाना चाहते हैं, उस हित में इनको बात समझना चाहिए। चूँकि इन लोगों का पहले से डिमांड रहा है कि बिहार में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा हो और शिक्षक हो, तो उस दिशा में हमारी सरकार ने काम की है। क्योंकि हमारी सरकार का एक संकल्प है कि हम शिक्षा और शिक्षकों के साथ साथ जो शिक्षकों को राज्य कर्मचारी का दर्जा मिलना चाहिए वो भी देने जा रहे हैं। इसलिए स्पष्ट संकेत है कि हम सबके हित में सोचते हैं और सबके भविष्य के बारे में सोचते हैं और उस दिशा में हमारी सरकार जो सुनवाई और कार्रवाई के प्रति संकल्पित है उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं।
तो देखिए, ये थे Ezaj Ahmed जी हमारे साथ। उनका साफ तौर पे कहना है कि आने वाले समय में जिस तरह से जो स्टूडेंट लोग जो नियमावली को लेकर इंतजार कर रहे थे, उनकी विज्ञापन जारी कर दिया गया है, वो लोग इंतजार उन लोग का खत्म हो चुका है। और जिस तरह से आरजेडी के सभी लोग, वरिष्ठ नेताएं जो लोग हैं, वो जो लोग हैं जो सोचते हैं आम जनता के बारे में। और अभी देखिए बता दें कि विपक्षी के नेता जो हैं विजय कुमार सिन्हा जी ने, उन्होंने बताया कि संग्रहालय में सुरंग बनाने का काम कर रहे हैं नीतीश कुमार जी, तो यहाँ पे देखिए Ezaj Ahmed जी का कहना है कि BJP वहाँ तक ना पहुँच पाए, इसलिए वो सुरंग का इस्तेमाल किया जाएगा। तो ऐसे ही तमाम अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहे। अगर इस वीडियो को Facebook पेज पे देख रहे हैं तो लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। कैमरा पर्सन शशि, मैं रिया पटना, नमस्कार।